हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार से फिर हमारे YouTube channel SK online centre में। आज हम बात करेंगे संघ लोक सेवा आयोग, जिसके अंतर्गत आप NDA का फॉर्म कैसे ऑनलाइन आवेदन करेंगे। स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारी इस वीडियो में हम जानने वाले हैं, तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये इसका मेन साइट है, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप सीधे सीधे इस मेन साइट पे चले आएंगे। आने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा, जिसमें आप सबसे पहले ओटीआर करना पड़ेगा, ठीक है। ओटीआर यानी वन टाइम रजिस्ट्रेशन। अगर आपको NDA या सीडीएस का फॉर्म फिलअप करना है, आपको Union Public Service Commission की साइट पर ओटीआर करना पड़ेगा। अगर आपने एक बार ओटीआर कर लिया तो इसके थ्रू जितने भी फॉर्म आएंगे आप इसी के थ्रू ऑनलाइन कर सकते हैं, आपको फिर से दोबारा जो कि डिटेल फिल नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। अगर आपने पहले से ओटीआर किया हुआ है तो आप अपना ईमेल आईडी गेट ओटीपी पर क्लिक करके ईमेल आईडी पर ओटीपी को सेंड करेंगे, कैप्चर कोड फिल करेंगे, इसके बाद लॉगिन कर सकते हैं। यहाँ पे ओटीआर आईडी दिया हुआ है, ओटीआर आईडी के थ्रू भी आप जो कि लॉगिन कर सकते हैं। आप अपना ओटीआर आईडी, पासवर्ड जो आप क्रिएट करेंगे, कैप्चर कोड यहाँ से फिल करेंगे, इसके बाद लॉगिन कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप पहली बार इस फॉर्म को फिलअप कर रहे हैं, आपका ओटीआर नहीं है, तो हम न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे। जैसा हम इस पर क्लिक करेंगे आपका न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन खुल जाएगा, जिसमें आप सबसे पहले अपना नाम फिल करेंगे जो आपके हाई स्कूल के बेसिस पे होना चाहिए। नाम को वेरीफाई करेंगे, अगर आपका नाम चेंज है तो यस करिए, नहीं है तो सीधे नो करिए। यहाँ पे जेंडर यहाँ से देंगे, मेल या फीमेल जो भी आपका रहा हो। जेंडर को वेरीफाई करेंगे, यहाँ से डेट ऑफ बर्थ यहाँ से फिल करेंगे, डेट ऑफ बर्थ को कंफर्म करेंगे। पिता का नाम यहाँ से फिल करेंगे, पिता के नाम को कंफर्म करेंगे। माता का नाम यहाँ से देंगे, माता का नाम को कंफर्म करेंगे। माइनॉरिटी स्टेटस यहाँ से देंगे, यस या नो, अगर है तो यस करिए वरना नो करिए। मोबाइल नंबर यहाँ से फिल करेंगे, अल्टरनेट कोई मोबाइल नंबर देना चाहते हैं तो यहाँ से दे सकते हैं। ईमेल आईडी दीजिए, अल्टरनेट कोई ईमेल आईडी देना चाहते हैं तो वो यहाँ से दे सकते हैं। हाई स्कूल का रोल नंबर फिल करिए। इसके बाद सिक्योरिटी क्वेश्चन वन और सिक्योरिटी क्वेश्चन टू, यानी टू क्वेश्चन आपको देना पड़ेगा, जिसमें सेलेक्ट सिक्योरिटी क्वेश्चन वन यहाँ से चूज करेंगे, जो भी आप देना चाहते हैं यहाँ से दे सकते हैं। जैसे मैं फेवरेट सब्जेक्ट यहाँ से चूज करता हूँ, उसका आंसर आप यहाँ से फिल करेंगे। इसके बाद सेलेक्ट सिक्योरिटी क्वेश्चन टू यहाँ पर दे देंगे। जैसे मैं फेवरेट कलर यहाँ से देना चाहता हूँ तो यहाँ पर जो कि फिल करेंगे उस कलर का नाम। इसके बाद कैप्चर कोड फिल करेंगे, इसके बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे, ठीक है। इन सबको फिल करने के बाद जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करेंगे आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, ठीक है।
रजिस्ट्रेशन होने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी को सेंड किया जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ से फिल करेंगे। इसके बाद वेरीफाई पर क्लिक करेंगे, ठीक है। आपका ओटीआर होने के बाद फिर से चले आएंगे इस वाले साइट पे। आने के बाद आप अपना ओटीआर आईडी या मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी किसी भी के थ्रू जो कि लॉगिन कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद कैप्चर कोड फिल करेंगे, इसके बाद लॉगिन पर क्लिक करेंगे। तो चलिए इसको लॉगिन कर लेते हैं हम। जैसे हम लॉगिन पर क्लिक करेंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, जिसमें आप क्लिक करेंगे लेटेस्ट नोटिफिकेशन, इस पर क्लिक करेंगे हम। क्लिक करने के बाद सबसे पहले ऑप्शन दिखाई देगा सीडीएस का, यानी कंबाइंड डिफेंस सर्विसेज। इस पर हमने ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका है, अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा है तो जाइए हमारे चैनल पर देखिए कैसे इस फॉर्म को फिलअप करेंगे। आज हम बात करने वाले हैं एनडीए का, ठीक है। ये फॉर्म जो है बीस बारह दो हज़ार तेईस से शुरू हो चुका है और नौ एक दो हज़ार चौबीस तक इस फॉर्म को फिलअप किया जाएगा, ठीक है। अगर आप ओटीआर में कुछ अपडेट करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करके एडिट कर सकते हैं या अपडेट कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद क्लिक here part one, ठीक है, इस वाले सेक्शन पर क्लिक करके पहले पार्ट को कंप्लीट करेंगे। इसके बाद आपका सेकेंड पार्ट ओपन होगा। तो चलिए पहले पार्ट को कंप्लीट करते हैं, इस पर क्लिक करेंगे हम। जैसा ही आप इस पर क्लिक करेंगे कुछ जो कि इंस्ट्रक्शन खुलेंगे, आप इसको पढ़ेंगे। पढ़ने के बाद नीचे आएंगे, इसके बाद यस पर क्लिक करेंगे। जैसा ही यस पर क्लिक करेंगे आपने भी आपने ओटीआर में जितने भी डिटेल फिल किए थे वो आपके सामने आ जाएंगे। इसके बाद आपका ऑप्शन दिखाई देगा रजिस्ट्रेशन वन, इसके बाद पेमेंट करेंगे, फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर दिखाई देगा, इसके बाद सेंटर ऑप्शन यहाँ से दिखाई देगा, ठीक है। तो सबसे पहले चलते हैं रजिस्ट्रेशन वाले सेक्शन पे। तो आपका रजिस्ट्रेशन में सब कुछ दिखाई देगा। इसके बाद नीचे आएंगे हम। नीचे आने के बाद एग्जामिनेशन एप्लीकेशन डिटेल यहाँ से दिखाई देगा, जिसमें आप नेशनलिटी दे सकते हैं, मैरिटल स्टेटस यहाँ से देंगे, अनमैरिड रहेगा आपका, कम्युनिटी यहाँ से दे सकते हैं, जनरल, ओबीसी, एससी या एसटी। ओबीसी यहाँ से चूज करेंगे अगर ओबीसी है तो। क्या आप क्रीमी लेयर से संबंधित है? क्रीमी लेयर यानी जिसकी आय आठ लाख से अधिक है वो क्रीमी लेयर में आते हैं, और जिसकी इनकम आठ लाख से कम है वो जो कि नॉन क्रीमी लेयर में आते हैं, ठीक है। तो मैं नॉन क्रीमी लेयर में आता हूँ इसलिए यस करेंगे यहाँ से, ठीक है। इसके बाद जो कि शैक्षणिक योग्यता यानी एजुकेशन क्वालिफिकेशन पूछा जाएगा आपका, तो आपकी जो कि ट्वेल्थ पास है फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ में, तो यहाँ पर दिया हुआ है, तो मेरा फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ है इसलिए पहले वाला ऑप्शन को चूज करेंगे। अगर आप इंटरमीडिएट पास हैं या जो कि अपेयरिंग है दोनों में फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद एड्रेस वन, एड्रेस टू, एड्रेस थ्री, इसके बाद यूनियन टेरिटरी या स्टेट यहाँ से चूज करेंगे, किस स्टेट से इस फॉर्म को फिलअप कर रहे हैं, जिले या शहर का नाम यहाँ से देंगे, पिन कोड देंगे, वरना कोई दिक्कत नहीं। इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। आगे बढ़ने के बाद ऑप्शन दिखाई देगा फोटो आईडी कार्ड, जिसमें आप अपना आधार कार्ड, पैन कार्ड या जो फोटो आईडी चूज करना चाहते हैं उसको चूज करिए। इसके बाद इसको यस करिए। इसके बाद आप अपना जो कि आईडी कार्ड का नंबर यहाँ से फिल करिए। इसके बाद जो भी आप आईडी सेलेक्ट करेंगे उसका पीडीएफ आपको अपलोड करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर क्लिक here पर जाके इसका नोटिफिकेशन को पढ़ सकते हैं कैसे अपलोड करते हैं, ठीक है। इसके बाद इसको क्लोज करेंगे। इसके बाद नीचे आएंगे तो आपको प्रेफरेंस देना पड़ेगा, कौन सा प्रेफरेंस सबसे पहले आप दे सकते हैं, ठीक है। जैसे आर्मी, नौसेना, वायुसेना, नौसेना अकादमी, ठीक है। तो आप इसको प्रेफरेंस सबसे पहले दे देंगे। अगर कोई नहीं देना है तो जीरो यहाँ से टाइप कर सकते हैं। इसके बाद नीचे आएंगे तो आप ऑप्शन दिया हुआ है कि आ, क्या आप कभी वायुसेना की परीक्षा सीपीएससी में असफल रहे हैं, अगर रहे हैं तो यस करिए वरना नो करिए। क्या आप वायुसेना के जीडीओ के लिए विचार किया जाना पसंद करेंगे, अगर है तो यस करिए वरना नो करिए, ठीक है। इसके बाद क्या आप सैनिक या मिलिट्री स्कूल के विद्यार्थी अगर है तो यस करिए और नो करिए। क्या आप जेसीओ, एनसीओ अन्य रैंक के अधिकारी के वार्ड हैं और, और सैनिक मिलिट्री स्कूल के विद्यार्थी अगर हैं तो यस करिए वरना नो करिए। और कुछ अपडेट करना चाहते हैं तो अपडेट पर जाके एडिट कर सकते हैं, वरना कैप्चर कोड को फिल करिए। इसके बाद I agree पर क्लिक करेंगे, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ेंगे हम।
जैसा कि आप देख पा रहे हैं मेरा प्रिंट स्लिप आ चुका है, मैं यहाँ से इसको प्रिंट आउट ले लेता हूँ। इसके बाद अपना पासपोर्ट साइज के फोटो और सिग्नेचर अपलोड करेंगे जहाँ पे अपने ब्राउजर पर रखा हुआ, ठीक है। अगर आपको अपलोड करना नहीं आता है, ठीक है, यहाँ पर जो भी फॉर्मेट दिए हुए हैं इसी फॉर्मेट पर आपको जो कि अपलोड करना है, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे तो पेंट में चले जाएंगे। पेंट में जाकर जो कि अपने इमेज को जो कि रिसाइज कर सकते हैं। यहाँ पर जो कि स्टेप बताए गए हैं, आप इसी स्टेप से जो कि रिसाइज करके आप जो कि फोटो और सिग्नेचर को दोनों को अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इन दोनों को मैं अपलोड कर लेता हूँ एक एक करके, ठीक है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं मैंने दोनों को अपलोड कर लिया है, ठीक है, मेरा दोनों आ चुका है। इसके बाद आगे बढ़ेंगे हम। आगे बढ़ने के बाद चले जाएंगे हम अपना सेंटर चूज करने के लिए, कंटिन्यू पर क्लिक करके। इसके बाद सेंटर का ऑप्शन आ जाएगा मेरे सामने। इसके बाद जहाँ पे आप सेंटर देना चाहते हैं, जिस शहर से जहाँ भी आपका नज़दीक हो यहाँ से चूज कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद डिक्लेरेशन या घोषणा पत्र को पढ़ेंगे। इसके बाद I agree पर क्लिक करेंगे, ठीक है, इसके फाइनल सबमिट करने के लिए, ठीक है। जैसे ही आप फाइनल सबमिट पर क्लिक करेंगे आपका एप्लीकेशन फाइनली सबमिट हो जाएगा। इसके बाद नीचे आएंगे हम तो आपका फाइनल एप्लीकेशन निकल जाएगा। इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ने के बाद आप देख पा रहे हैं आपका फाइनल हो चुका है। आप क्लिक here पे जाके फाइनल प्रिंट आउट निकाल सकते हैं फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए, ठीक है। पार्ट वन और पार्ट टू मेरा दोनों कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद क्लिक here पर क्लिक करेंगे। यहाँ से क्लिक करने के बाद प्रिंट वाले ऑप्शन पे जाके इसका फाइनल प्रिंट आउट आप यहीं से निकाल लेंगे।
तो आपने देखा किस तरह से हमने यूपीएससी के अंतर्गत एनडीए का फॉर्म ऑनलाइन आवेदन किया, स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारी आपको प्रोवाइड की। तो आशा है ये वीडियो आप सबको पसंद आया होगा, तो Like करिए, कमेंट करिए और ऐसे ही इन्फॉर्मेशन वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। जय हिंद दोस्तों।